असकार दोस्तों, स्वागते आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे चैनल पर पांच मई को चंद्रग्रहन 6 राश्या होंगी करोडपती साल 2023 का प्रथम चंद्रग्रहन लगने जा रहा है जो वैसाक महिने की पूर्णिमा को रहेगा इस ग्रहन के दोरान बहुत सारी गटनाएं होंगी तो वहीं सूर्य, बुथ, देवगुरु, ब्रहस्पती और राहु की युती बनी रहेगी ये चंद्रग्रहन काफी भयंकर चंद्रग्रहन रहने वाला है और ये चंद्रग्रहन काफी लंबा चंद्रग्रहन रहने वाला है आपको बताना चाहेंगे कि 5 मई को पढ़ने वाला चंद्रग्रहन सभी राशों पर अपना अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है परन्तु सभी राशों में से 6 राशियां ऐसी है जो काफी जादा भागिशाली है उनको करोडों का धन मिलने वाला है वो धन से माला माल होने वाली है दोस्तों इस ग्रहन के प्रभाव से देश में काफी जादा प्रभाव पड़ेगा जैसे तूफान, भुकंप जैसी प्राकृतिक अपदाएं हो सकती है दोस्तों 5 मैं 2023 को पढ़ने वाला चंदर ग्रहन इसका सही समय और सूतक काल इसके अलावा कौन-कौन सी राशिया भागिशाली रहेंगी किस प्रकार का प्रभाव इनके उपर पड़ेगा इसके बारे में हम आपको बताएंगे साथी भारत के किस हिस्से में दिखाई देगा और किस किस देश में दिखाई देगा ग्रहन का सूतक काल और ग्रहन के समय क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए उन महतवपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे उन सभी कारियों के बारे में हम आपको बताएंगे जिसको आपको ग्रहन के दोरान आपको करना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्टित तोर पर आपको इसका शुब परिनाम आपको मिलेगा और दोस्तों जीवन में चली आ रही परिशानियों से भी छुटकारा मिल जाएगा तो दोस्तों 5 मैं 2023 को साल 2023 का लगने वाला पहला चंदरगरण ये वैशाक मास की पूर्णिमत इथी को रहेगा कृप्या करके दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें और आप से विन्वर निवेदन है उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अगर हो सके तो अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेर भी जरूर कर दीजेगा दोस्तों ये चंद्रग्रहन भारत में भी दिखाई देगा और इसका प्रभाव भारत के साथ साथ कई देशों पर बुरा प्रभाव देखने को मिलेगा जोतिश शास्तर के अनुसार सूर्य ग्रहन हो या फिर चंद्रग्रहन हो इसके सूतक काल के धर्मियान कही नियोमों का पालन भी करना चाहिए और ग्रहन काल के प्रभाव से कही राश्यों पर इसका शुब असर देखने को मिलता है तो कही राश्यों पर इसका अशुब प्रभाव भी देखने को मिलता है कुछ राशियां धन से मालामाल बन जाती है तो कुछ राशियों को सावधानी बरतने की जरूरत है साल 2023 को लगने वाला पहला चंदरगरण ये स्वाती नक्षत्र यानि के बाद विशा का नक्षत्र लग जाएगा और ये तुला राशी में रहेगा तो तुला राशी के जातकों को बहुती सावधानी बरतने की जरूरत है क्यूंकि ये तुला राशी में इस बार चंद्रग्रहन लगने जा रहा है और विशाका नक्षत्र के व्यक्तियों को भी बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है चले आये जान लेते हैं किस-किस देश में दिखाई देगा दोस्तों इसका असर भारत समेत दक्षनी पूर्व यूरप, एशिया, आस्ट्रेलिया, अफ्रिका, प्रशांत महासागर, एट्लांटिक, हिंद महासागर के साथ-साथ में देखा जा सकेगा यूरप के कुछ हिसों में और अमेरिका के कुछ हिसों में दिखाई देगा साल का लगने वाला पहला चंद्रग्रण इस समय की शुरुवात अगर बात करें तो ये 5 मही को रातरी में 5 मही को रातरी 8 बज़ कर 45 मिनिट से इसकी शुरुवात हो जाएगी इस चंद्रग्रहन की और इस चंद्रग्रहन की समापती का जो समय होगा ये 8 मई को रातरी 1 बजह यानी लगबग 4 घंटे 15 मिनिट इस चंद्रग्रहन की अवधी होगी सूतक काल चंद्रग्रहन में 9 गंटे पहले ही लग जाता है तो चंद्रग्रहन लगने से पहले 9 गंटे पहले ही सूतक काल लग जाएगा पांच मही को दुपैर 11 बचकर 45 मिनिट से इसकी शुरुवात हो जाएगी और ये समाप्त हो जाएगा पांच मही को जब ग्रहन समाप्त हो जाएगा रातरी 1 बचे तो सूतक काल में समाप्त हो जाएगा दोस्तों इस दर्म्यान कोई भी शुबकार्य ना करें पूजापाट ना करें मंदर के कपाट वगेरा सब बंद कर दें बड़े बुड़े वुजर्वों को छोड़कर कोई भी भोजन नहीं करें ना ही खाना बनाएं और ना ही खाना पकाएं और ना ही खाना यानि अपने घर में बच्चे रहने दें अगर कोई बच्चा है तो तुलसी दल उसमें रख दीजेगा सूतककाल और ग्रहनकाल के समय किसी भी प्रकार के जैसे गर्वती महिलाएं हैं चाकू, सुई, सबजी, फल, आधी काटना वर्जित है गर्वती महिलाओं को बहुत ही विशेश साब्धानी वरतनी की जरूरत है ग्रहनकाल के दर्म्यान गर्वती महिलाओं को बाहर नहीं निकलना चाहिए, फूजापाट नहीं करना चाहिए और गर्वती महिलाओं को ग्रहनकाल के दर्म्यान महामृत्यूजे मंत्र का जाप करना चाहिए जैय adventure किष्न मंत्र का जाप करें ओम नमश शिवाय और साथी गायत्री मंत्र का जाप करें ओम चंद्र देव आय नम इस मंत्र का जाप करें धार में कुस्तकों का पाट करें क्योंकि दोस्तों साल 2023 का लगने वाला ये पहला चंद्रग्रण इसका सभी लोगों पर प्रभाव पड़ेगा दोस्तों चाहें पुरुष हो या फिर महिलाएं हो खासकर ग्रण के समय विशेश साथानी बरतने की जरूरत है लडाई जगड़े से भी दूरी बनाए रखें ग्रण के बाद आप जरूरत मंद लोगों को दान जरूर करें उनकी सहायता करें और साथी आप ग्रण के समय कोई भी शुबकार्य ना करें पूजापाट ना करें देवी देवताओं की मूर्ती को ना चुएं इस दोरान कोई भी शुबकार्य ना करें साथी बता दें आप तुलसी का सेवन कर सकते हैं अगर पहले से ही आपने तोड़ कर रखा है साल 2023 में लगने वाला ये पहला चंद्रगर्ण आपकी जीवन में काफी ज़्यादा एफेक्ट डालेगा प्रभाव डालेगा पैसे से जुड़े धन से जुड़े कोई भी समस्या है उसे चुटकारा भी दिला सकता है परंत यो हमारे देश के साथ-साथ कई देशों के लिए अच्छा प्रभाव नहीं डालने वाला बुरा प्रभाव डालेगा अच्छुब प्रभाव भी इखटा कर रहा है कई प्रकार की मुसीवतें हमारे देश के साथ-साथ कई देशों में ला रहा है तो चलिए अब जान लेते हैं कि कौन सी है वो राशिया जो इस बार के चंद्रग्रण में करोड़बती बनने वाली है जिनके लिए ये चंद्रग्रण काफी शुब रहने वाला है जिनके भाग्य सात्वे आस्मान पर रहने वाले हैं दोस्तों ये राशियों के साथ-साथ कही राशियों को सावधानी बरतने की जरूरत है दोस्तों सबसे पहले खुशनसीब और भागेशाली राशी है जिसका इस चंदरग्रहन का प्रभाव पड़ेगा जिसके उपर वो है दोस्तों मेश राशी मेश राशी वालों आपको बता दी आपको बहुत सारी अवसर मिलेंगे इसी जौब के लिए जो आप प्रयास कर रहे थे आपको उचायों पर ले जायेगा समाज में आपको मान समान मिलेगा आपको भहुत सारी लोगप्रियता हासिल होगी बेरोजगार जातकों को रोजगार मिलेगा नए अवसर मिलेंगे सरकारी संगठन से जुड़े हुए हैं तो विशेश लाब होगा धन संपती में तो इस चंद्रग्रहन के दर्म्यान निवेश करके अच्छा खासा लाब कमा सकते हैं, आपके आधे अधूरे काम सब पूरे हो जाएंगे, आपको सभी कामों में सफलता मिलेगी, कई बड़ी जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं और आपको यानी की बैतर अवसर मिलेंगे, स्वास्ति की लिहाज से काफी अच्छा रहेगा, धन के अच्चानक नए स्थोत्र मिलेंगे, एक नहीं कही धन के स्थोत्र नजर आएंगे, तो बता दें कि इसमें विदेश से धन आएगा, जीवन साती से लाब होगा, जीवन साती से धन की प्राप्ती होगी, प्यार और अच्छ के फूल खिलेंगे, कई बड़े अवसर प्राप्त होंगे, जी हाँ दोस्तों, अभी आपका भाग्य खुलने वाला है, दूसरी खुशनसीब भागशाली राशी है, मिथुन राशी, जी हाँ दोस्तों, मिथुन राशी वालों आपको बता दें, इस बार का ये ग् भागशाली दिन रहेगा, ये दिन और साथी साथ कोई बड़ा शुब समाचार मिलेगा, बड़े कारियों में सफलता मिलेगी, आपका भाग्य हर काम में आपका साथ देगा, इसलिए आप जो भी बड़ा काम करेंगे, चाय व्यापार की शुरुआत कर रहे हैं, तो आपको इसमें शुब समाचार मिलेगे, पतनी के बीच सम्मंद मधूर बने रहेंगे, भागशाली रहेगा, ये चंद्रग्रण आपके लिए, आपके रुके हुए सभी कारियों में सफलता मिलेगी, कही कारियों में सफलता मिलेगी, आर्थिक सिती के तौर पर देखा जाए, तो ये चंद्रग्रण आपके लिए शुब साबित होगा, जी हां दोस्तों, अगली राशी जो है, वो है कन्या राशी, कन्या राशी वालों को बता दे, आपको बहुत सारे शुब संकेत मिलेंगे, आपका व्यापार बड़ेगा, कोई बड़े परिशानी या प्रॉब्लम थी तो वो दूर होगी, प्रेम समंदों में मजबूती आएगी, आर्थिक सिती काफी बहतर होगी और साथी साथ कारिस्तल पर चल रहे विवाद भी खतम होगे, बता दे, इसमें कोट कचेरी के मामले में लाब होगा, प्यार और रोमांस के फूल खिलेंगे, प्रतियोगी परि लंबे समय से रुके हुए कार्य भी पूरे होंगे, नए बिजनस व्यापार की शुरुवात करेंगे और इसमें कोट कचेरी के मामले में भी विजय प्राप्त होगी, जीवन साथी से संतान की प्राप्ती होगी और विरोधियों को मात दे पाएंगे, साथी साथ बताने की स समाज में मानसमान प्रतिष्टा प्राप्त होगी और बैंक शेत्र से लोन वगेरा मन्जूर हो सकता है जो आपकी आर्थिक सिती को मजबूत करेगा तो ये चंदरग्रहन आपके लिए काफी शुब रहेगा सौभागे शाली रहेगा आपका भागे सूर्य के समान चमकेगा ज जी हाँ दोस्तों अगली खुशकिस्मत राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दे ये चंदरग्रहन आपके लिए बहुत ही शुब रहेगा भागे शाली रहेगा कई बड़े अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आपके जीवन में बड़े बदलाव देखने को मिल आपके सुभाव में भी बदलाव की संकेत मिलेंगे आपका व्यवार शांत और सौम्य बना रहेगा सभी के साथ प्रेम चे व्यवार करेंगे सफलता मिलने के बाद भी आप गर्व नहीं करेंगे सभी को सम्मान देंगे आपके अंदर आध्यात्मिक बदलाव देखने को मि इश्वर में लगा रहेगा आपके द्वारादार में कार्य भी किये जाएंगे जिसमें लोग आपकी प्रशंसा करेंगे आर्थिक रूप से आपके लिए समय काफी अनुकूल रहेगा नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो नौकरी की तलाश खतम होगी और एक बैतर अच्छी नौकरी की प्राप्ती होगी और कारिस्तल पर आपके कार्य की सराना की जाएगी किसी महीला मित्र से सहायता हो सकती है आपको बड़े प्रोजेक्ट में फायदा हो सकता है दोस्तों अगली भागिशाली राशी है तुला राशी तुला राशी को ये चंदरगर्ण आपके लिए अच्छा रहेगा नए वाहन की खरीदारी कर सकते हैं धन समपत्ती में वृधी के कारण समाज में मान सम्मान बड़ेगा परिवार के साथ किसी बात को लेकर अनभन हो सकती है एक विचार पर सहमत न बनने के कारण थोड़ा सा कलेश हो सकता है और थोड़ा सा क्रोधित अभाव होने के कारण किसी कार्य में नुकसान भी उठा सकते हैं थोड़ा सा ध्यान रखेगा और चिर्चड़ापन हो सकता है शुब यात्रा कर सकते हैं यात्रा पर जा सकते हैं, कारिस्तल पर तेजी देखने को मिलेगा और आप अपने काम को पूरा करने का लक्ष भी बना सकते हैं, आर्थिक तृष्टिकों से ये समय काफी अच्छा रहेगा, तो ये आपके लिए काफी बहुत ही बड़ा अच्छा रहेगा, ये दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की करेंगे और साथी साथ समाज में मान समन प्रतिष्टा प्राप्त करेंगे, कई बड़े लाब देखने को मिलेंगे, सुख सुविधा में व्रिधी होगी, साथी नए घर जमीन प्रॉपर्टी की खरीदारी करेंगे, जमीन अगर नहीं बेच पा रहे हैं, तो उसे बेच पाएंगे, साथी बता दें इस समय आपको विशेश सावधानी वरतने की जरूरत है, आपको कोई भी नया फैसला लेने से बचना होगा, नया डिसिशन लेने से बचना होगा, नहीं तो नुकसान भी उठाना पड़ सकता है, और यहाँ पर अगर हम बात करें कुम्ब राशी के चातकों की तो आपको थोड़ा सावधानी बरतनी है, लेन देन के मामले में सावधानी जरूर बरते हैं, जी हाँ दोस्तों ये है वो भागिशाली राशियां जो की चंदरग्रहन के प्रभाव से करोड़पती होने वाली है, दोस्तों ये चंदरग्रहन इन राशी वालों के लिए अत्यंत लाबकारी साबित होने वाला है, इस चंदरग्रहन के प्रभाव से इन राशी वालों के जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धनलाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है, जिससे इन जरूर लिखे और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें